जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें।
दोस्तों, साल 2024 का दूसरा surya grahan 2 october 2024 दिन बुधवार को लगने जा रहा है। आपको बता दूं कि साल का दूसरा surya grahan अश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या को दिन बुधवार को लगने जा रहा है। ये एक कंकड़ाकृति surya grahan है। इसमें सूर्य कंगन के आकार का नजर आएगा।
दोस्तों, ये surya grahan बहुत ज़्यादा लंबा ग्रहण है, इसीलिए इसका प्रभाव हर मानव जाति, प्रकृति, बल्कि हर राशि पर देखने को मिलेगा। और बात करें इस surya grahan के समय की, तो दोस्तों भारतीय समय के अनुसार
इस surya grahan की शुरुआत 2 october की रात नौ बजकर तेरह मिनट पर हो जाएगी और surya grahan की समाप्ति देर रात तीन बजकर सत्रह मिनट पर होगी। चलिए अब जान लेते हैं कि ये surya grahan कहाँ-कहाँ दिखाई देगा। तो दोस्तों, ये surya grahan पोलिनेशिया, हवाई, मेक्सिको, दक्षिण America, Antarctica, Georgia, Chile, Peru, Argentina, Uruguay, Fiji और ब्राज़ील में दिखाई देगा। आपको बता दूं कि 2 october को लगने वाला surya grahan भारत में दिखाई नहीं देगा। ये भारत के किसी भी स्थान से देखा नहीं जा सकेगा। और अब हम बात करते हैं इस surya grahan के सूतक काल के बारे में। तो दोस्तों, क्योंकि ये surya grahan
भारत में दिखाई नहीं देगा, क्योंकि जब ये surya grahan घटित होगा उस समय भारत में रात होगी, जिस वजह से ये surya grahan भारत के किसी भी शहर से दृश्य नहीं होगा। क्योंकि ये ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, इसीलिए इस surya grahan का सूतक काल भी भारत में माना नहीं जाएगा। लेकिन जिन देशों में ये surya grahan दिखाई दे रहा है, वहाँ पर इस surya grahan का सूतक काल ग्रहण शुरू होने के 12 घंटे पहले ही शुरू हो जाएगा, जो कि ग्रहण के साथ ही समाप्त होगा।
क्योंकि ये ग्रहण भारत में दिखाई नहीं दे रहा है, इसीलिए भारत में ग्रहण व सूतक के नियमों का पालन नहीं किया जाएगा। लेकिन जहां पर ये ग्रहण दिखाई देगा, वहां पर ग्रहण व सूतक के नियमों का पालन होगा। खासकर गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के समय खास सावधानी रखनी होगी।
दोस्तों, अब हम जानते हैं कि surya grahan के दौरान गर्भवती महिलाओं को क्या सावधानी रखनी चाहिए, ग्रहण काल में उन्हें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। दोस्तों, surya grahan के दौरान गर्भवती महिलाओं को सूरज की रोशनी में नहीं जाना चाहिए। इससे surya grahan का दुष्प्रभाव आपके होने वाले शिशु पर पड़ सकता है। और surya grahan समाप्त होने के बाद स्नान जरूर करना चाहिए। और surya grahan के दौरान गर्भवती महिलाओं को धारदार नुकीली चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना है। इसके अलावा ग्रहण के समय आपको सब्जी या फल आदि भी नहीं काटने हैं। surya grahan के समय खाना खाने, पकाने, कपड़े धोने, बर्तन धोने, बाल खींचने, सिर में तेल लगाने आदि जैसे कार्यों की भी मनाही होती है।
दोस्तों, गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के दौरान यात्रा नहीं करनी चाहिए और न ही सूर्य ग्रहण को गलती से देखना चाहिए। आपको बता दें कि सूर्य ग्रहण के दौरान क्रोध न करें, अपने मन को शांत रखें। इसके अलावा ग्रहण शुरू होने से पहले गर्भवती को थोड़ा सा गंगा जल पी लेना चाहिए और अपने पास तुलसी या नारियल अवश्य रखना चाहिए। इससे आप और आपका होने वाला शिशु सूर्य ग्रहण के बुरे प्रभाव से एकदम सुरक्षित रहेगा। चलिए अब हम जानते हैं कि सूर्य ग्रहण के बुरे प्रभाव से बचने के लिए आपको क्या उपाय करने चाहिए। दोस्तों, तुलसी में समस्त दोषों को दूर करने की क्षमता होती है। ऐसे में सूर्य ग्रहण प्रारंभ होने से पहले आप बाजार से एक तुलसी की माला खरीद कर ले आएँ और फिर सूर्य ग्रहण शुरू होने से पहले या जहां सूतक लग रहा है तो सूतक लगने से पहले गर्भवती को इस तुलसी की माला को अपने गले में पहन लेना चाहिए। आप तुलसी की माला घर के सभी सदस्य को भी पहना सकते हैं और सूर्य ग्रहण के दौरान इसे अपने गले में ही पहने रहें और जब सूर्य ग्रहण समाप्त हो जाए तब आप इसे अपने गले से निकालकर किसी बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। इससे सूर्य ग्रहण का किसी भी प्रकार का बुरा असर आप पर या आपके होने वाले शिशु पर नहीं पड़ेगा। चलिए अब जानते हैं कि सूर्य ग्रहण के दौरान आपको कौन से मंत्रों का जाप करना चाहिए। दोस्तों, सूर्य ग्रहण के दौरान आप महामृत्युंजय मंत्र या ओम नमः शिवाय या ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप कर सकते हैं और जो गर्भवती महिलाएं हैं उन्हें संतान गोपाल मंत्र का जाप करना चाहिए या आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। इसके अलावा ग्रहण के दौरान आप किसी धार्मिक पुस्तक का पाठ भी कर सकती हैं। वैसे सूर्य ग्रहण के समय सूर्य के मंत्रों का ज़्यादा से ज़्यादा जाप करना चाहिए। आप ओम घृणी सूर्याय नमः या ओम आदित्याय नमः का जाप करें। चलिए अब जानते हैं कि सूर्य ग्रहण समाप्त होने के बाद क्या-क्या दान कर सकते हैं। दोस्तों, सूर्य ग्रहण में दान का बहुत अधिक महत्व है। इससे आपको कई गुना फल की प्राप्ति होती है। इसलिए सूर्य ग्रहण समाप्त होने के बाद स्नान करके दान अवश्य करें। आप सूर्य ग्रहण के बाद लाल चीज़ों का दान करें। इसमें गेहूं, चना, गुड़, लाल मसूर की दाल, लाल फल, लाल कपड़ा, तांबा और धन का दान करें। इससे आपको शुभ फल की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।